हेलो फ्रैंड्स वेलकम तो डॉल्फिन अप्लाइन चैनल आप सभी का खुब खुब स्वागत है मारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों हम आज आपके लिए लेकिया आए टोटली स्पेश्चली आस्क्रीम कॉंसेप ठीके इसके अंदर हम अलग हर एक जात की अलग-अलग प अलग-अलग कॉंसेप सिंगल फ्लेवर तीन फ्लेवर गाली में लगाने वाली मशीन शॉप में लगाने वाली मशीन रेंबो मोडल पेकिंग करने वाली हाड आस्क्रीम मशीन तो एक ही वीडियो में आपको हर एक डिटेल्स हर एक जानकारी आपको पूरी शर्विंग करें जिससे आपको details और जानकरी मिले कि इसको केसे operate करनी है केसे चलानी है मसीन को सबसे पहले हमारी ये machine है single flavor softy machine है जो single head की machine है 2020 की advanced digital function वाली machine है जिसके अंदर हमने 7 inch का touchpad display यहाँ पे लगाया हुए आप देख सकते हो पुरी machine portable है A4 का paper का जो size रेता है वो A4 की size में पुरी machine है और पुरी standard look advanced function machine है जिसको आप कोई भी अपना showroom है कोई भी mall है कोई भी coffee cafe tea shop है कोई भी जगा पर portable जगा पर इतने space पर आप इसको रख सकते है अब देखिए only space इतना portable space है पुरी machine का look देख सकते हो यहाँ पे इसका bowl देख सकते हो आप इसका flavor tank है इसके अंदर सब इसके attachment है सब इसका dictionary है कैसे operate करना कैसे चलना रहे है कि इसके अंदर detail दिया गया है और यहाँ पे पुरा touchpad का display है machine में फ्रीज करना है washing करना है उसको सब आपको material खतम हो जाता है तो diffuser करना है defrosting का option है machine में कोई problem आता है machine में आसक्रीम कैसे बना इसका setting है यहाँ पे password setting है जहाँ पे पेटी में है फिर कोई भी online shopping payment का option डाल सकते हो या resetting कर सकते हो तो दोस्तों यह बहुती अच्छी machine है आज की तारीक में सबसे portable और new technology की machine है इस type की machine आपको market में दूसरी कहीं पर देखने नहीं मिलेगी उसके बाद हमारी यह machine है premium plus है जो इसके हमने पहले भी video upload आपके सामने की हुई यह market में किस टैप की इसको आस्क्रीम बनाते कैसे चलाते है यह तो हमारी premium plus है 2020 की advanced function वाली machine है उसके बाद यह same दोनों एकी machine है premium plus और दोनों एकी machine है लेकिन इसके अंदर हमने एक function और एड़ कर दिया इसके अंदर आपको इसके बारे में जानकरी देने वाले क्योंकि यह machine हमने पहले डेमो दे चुकिए premium plus का आज हम में प्लेटेन यह model की demonstration देने वाले आपको इसमें आश्क्रीम कैसे डालना है इसमें rainbow के topping कैसे डालना है कौनसी topping यूज होती है इसके अंदर कितना percentage से topping डालनी है उसकी हम एक आपको serving कराएंगे और दूसरे नंबर में हमारी hard ice cream machine है इसकी हम आपको serving करके पूरी बताएंगे operate करके पूरा चला के समझाएंगे इसको hard ice cream कैसे होता है इसको process कैसे ice cream निकालते कैसे serving करते हैं इसकी हम डिटेल इसके अंदर आपको देंगे भी सबसे पेले दोस्तों हमने mango का एक flavor बना ही हुआ है आप देह सकते यहाँ पे mango का एक बावूल भरा हुआ है flavors का यह आप देख सकते हैंपूरा mango का flavor है यह हमने already है इसको बना चुकिया इसको इसको दोस्तो हमने इसके अंदर चार लिटर मिल्क लगा हुआ आप देख सकते हो नकीए और दलका पर देखसकते हो इसके आप है यह 214 जी वेनिला पावडर रहें इसके बाज हुआ है Optimus के अदर अंदर नॉर्मल मिल्क जो मीन करते मूल का मिल्क है फुल फैट क्रीमिय मिल्क है व अभी उसके बाद हम इसके अंदर ए फ्लेवर का पेकेट भी एड़ करेंगे उसके अंदर अब देख सकते हो पुरा अब वेनिला का फ्लेवर हम इसमे एड़ करेंगे अब देख सकते हो पुरा आमने वेनिला का फ्लेवर इसके अंदर एड़ कर दिया है अब देख सकते हो पुरा अभी यह जो महरेक मशीन के साथ में इस टाइप का ब्लेंडर कस्टमर को फ्रीमे देते हैं आप देख सकते हो पुरा यह पुरा blender kit है इसका जिसके अंदर blender रेता है इसका fruit crushing के लिए रेता है अगर आपको softy machine में भी उसके अंदर आपको थिक सेक milk सेक कुछ बनाना है तो यह blender से आप इसको यूज़ कर सकते हो अब देखिए पुरा अभी हम इसके अंदर से एक blender का machine निकालेंगे जब machine निकला हमने उसके बाद इसका एक attachment निकालेंगे attachment निकाल दिया हमने उसके बाद यहाँ पर कोड में लाइन देंगे इनको जो vanilla का flavor हमने डाला इसको melt कर देंगे हम है तो बूत ही अच्छी quality का फास्ट व्लेटी का पाउडर है अब यह ब्रांट देख सकते हो बाइव फ्लेक्स करके डेवर बाद का फ्लेवर है बहुत ही अच्छा वर टेश्टी फ्लेवर है अभी तक हमने अलग-अलग अभी इस ब्रांड का फ्लेवर टेस्ट किया है जिसमें सबसे बढ़ी है फ्लेवर और टेस्ट हमको इसका लगा हुआ है अब देख सकते हैं पुरा हम इसको अब इसको थोड़ा वाश कर देंगे अभी यह फ्लेवर बन के रेडी हो चुका है अभी यह मशीन है जो हमारा प्लेटेनियम मौडल इसके इंदर यह मत्रील पहले सबसे पहले मशीन को वाश करेंगे हैं नॉर्मल वाटर से इसको वाश करेंगे अभी ये नॉर्मल वाटर आ चुका है, इसको थोड़ा वाशिंग के लिए नॉर्मल पानी डालेंगे इसके इंदर इसका सब attachment रहता है, इसके अंदर box में लगा रहता है, इसका flavor design ने, डेख सकते हैं इसके बुरा shape के इसके अंदर से निकलता है, एक rissing ये इसका, इसका manual book है इसका बॉक से एडिस्टनली अभी इसके अंदर हमने वाटर फिल कर दिया है आप देख सकते अभी यहाँ पे वाश का बटन है वाश का बटन दबाएंगे इसको जिससे उसको राउटिंग स्टार्ट हो जाएगा चार से पांच मिनीट अग इसको चलने देना है आपको अभी हम नॉर्मली दो मिनिट तक चलाएंगे इसलिए वो पुरा कंदर से क्लीन अप कर लेंगा उतनी देर में हम इसके जो स्पेर पाटे थोड़ा हैंडल इसमें फिट कर देते इसके हैंडल रहते हैं एटीन हैंडल यहां पे लगते उसको इंस्ट्रॉल के से करना है वो भी हम आपको समझाएंगे तो सबसे पहले एक बोल्ट रहता है इसको उपन कर देना आपको देखिए आप पुरा के बाद ये पूरा ट्रोल निकाल गये इसको ऐसे इंस्ट्ल कर देना आपको आप देख सकते आप ग्रिप में इसे लगा गया इसको एंटर कर देने अपको जब से बेला हैंडल इंश्टल हुआ खोग उसके बाद दूसरा हैंडल हो गिया उसकी दीशा हो घ्या γत भिए तीसरा हैंडल है जिक फिट हो गया उसका बोल्ट है हो फिट कर देंगे हैं देख सकते पुरा अभी हम इसका वास का बटन स्टॉप कर देंगे और जितना भी हमने वाटर अभी वास के लिए नहीं काला हो सब इसके इंदर डिफ्यूस कर देंगे इसको एक और डिफ्यूस हो चुका है ना पानी भी उबरत होना ऐक व४ करगी ब्बनेंदर यह एक इनदर दोनों बाय। बाउल में जो लिटर क्रें गेडर सेट यह दोनों बाउल में दोली टर दल के इंदर आप देख सकते हैं पूरा हमने दोनों में डोलो लीटर डाल दिया है अभी जो आपके सामने हमने फ्लेवर्स बना है या वो इसके इंदर हमने फ्लेवर्स इसका आप देख सकते हैं इसको हम थोड़ा बावल धक देंगे धकने के बाद सबसे पहले थोड़ा वोस का बटन दबाएंगे पुरा राउटिंग बीटर में एंटर हो जाएगा अच्छे से बड़ी आली मट्रियल अभी दो चार सेकिंड नहीं लगाना है और कुछ ज्यादा नहीं लगना है अब इस इसको फ्रीज का बटन है यहां पर उसको फ्रीज का बटन है उसको हम दबा देंगे यहां अभी श्टार्ट हो चुका है यह मश्ञीन पूरा आप देख सकते हैं यहां पर कौन का सेप बता रहा है आपको जब हंडेट मैंदwości क्राइज पर्सेंट होगा दब आशना है इकुर्टीस होगा है टर्शनाल ट्का खान एवall्यडी कंपरेशर जो यहां पर टेंपरेश्य की कि विस्का टेंपरेशर अभी 17 जैसे ही बढ़ता रहाएगा टेंपरेशर बढ़ता रहे पूरा कॉन बनके ready हो जाएगा इसका ठिक है अब एराउनली 10 से 8 से 10 मिनित timing लेगा उसको ready होने के लिए पूरा complete होने में 8 से 10 मिनित का timing लेगा उतनी देर में हम थोड़ा इसका स्पेर पाट का guidance देते है इसके अंदर MACHINE के साथ आपको इसका our कर दो पारिंग है वाइशर है इसका होल्डर से कॉर अपार्डर का पक्रेष्ट हो जाते हैं इसके बाद इसका डिजैनिंग का सेयफ कि हो फी मशिन के साथ में देते हैं आपको अपर मैंनुलसुबा प्राइल को IMPरोड़ के बाद अन्ट को दिग्क्तार निया उट भी जान क कि नचारा इसके इंदर दू आज को झाल जा मजीन के यहार इसके इंदर दी ख़ाई है इन आप को पूरा जसे olạ побस्ज है इसके नड्एकोकर कुलींग का वटेन दबागो embraced फ्रीज तेंपरेचर पर छोड़ देना है, आपको आप देख सकते हो पुरा यहाँ पे यहाँ पे आपको जो material है एंटर हो जाएगा इसके अंदर, यहाँ पे उसक को cooling करना है तो cooling freeze का button ही और wash करना है तो wash का button है अगर temperature up-down करना है तो यहाँ चाप आप डाउन आपको आप डाउन कर सकते हो temperature है यहाँ पूरा वर्किंग स्टार्ट हो चुका इसका वॉशिंग होने के लिए पूरा मशिन में उसके बाद इसका वॉटर डिफ्यूस करना है यहां पर इसका बटन है इससे अब डिफ्यूस कर सकता हूँ यहां से लाग है यह पूरा डिफ्यूस हो रहा है पूरा जितना स्पेस से निकालना है वो स्पेस से आप निकाल सकते हो इसमें अभी इसको हम लॉक करनेंगे यहां से और इसको टाइट कर देंगे थोड़ा जिससे वो बाहर ना निकले कुछ भी अंदर से अभी इसके अंदर हम जो material बना है material फिल करेंगे इसके अंदर आप देख सकते है पुरा अभी material फिल किया है आपने इसमें है और यहाँ पर maximum का capacity आप देख सकते है maximum यहाँ तक आप फिल कर सकते हैं उससे ज़्यादा फिल नहीं करना है इसमें इसलिए अपने maximum वहां तक फिल करेंगे उसको यहाँ पे लिखा है maximum वहां तक उसको फिल कर दिया अभी इसको बन कर देंगे और इसको यहाँ पे freeze का button है और freeze का button हम दबा देंगे फ्रीज का button दबा दिया इसलिए वो start हो चुका है अभी अभी इसका compressor हम ने इसका भी चालू कर दिया है ठीक है अभी थोड़ी देर में इसका भी ice cream बनके ready हो जाएगा serving होने के लिए अभी हम यह machine का थोड़ा आपको rainbow system का function बताएंगे यहाँ पर इसका rainbow system AD किया हुआ है जो यह machine में नहीं रहता है आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके अंदर रेंबो सिस्टम AD किया हुआ है अभी इसका हम टॉपिंच डालेंगे इसके अंदर यह हर्सिस का टॉपिंच से आप देख सकते हैं एक strawberry एक चोकलेट है पीछे उसका बाउल लगा रहता है यहाँ पर इसका पीछे बाउल है एक यह बाउल है एक यह बाउल है अभी हम इसमें strawberry टॉपिंच डालेंगे इसके अंदर आप देख सकते है एक इस टॉपिंच से इसका इस टॉपिंच डाल दिया हमने उसके बाद यह चोकलेट टॉपिंच हाईगा चोकलेट टॉपिंच को थोड़ा लूस करना पड़ेगा थोड़ा ज़ाड़ा हाट रहता है तो उसको अगर थोड़ा हाट रहेगा तो लाइन में जब जाएगा पूरा लाइन इसलिए हमने इसमें थोड़ा मिक्स कर दिया इसके इंदर कि दूधा इसको मिक्चर कर देंगे आँ इसको लाल इसको बल्ला प्लिवर सभशानिय को केश आँगे कर दाउर ा और देख मैं और तो Dow नो केशन कर देख न नहीं को अब सेाँड नहीं और से कर दो बत। अब ये से अधिया इस के अंदर बावल में डाल देंगे चोक्लेट में यहां पर उप स्काथर यृ बढ़्ख डाल दिया है यहां पर शोक्ळ स्टौेट डाल दी आपने यहाँ पर इसके कॉर्ण ओल्डर से लेते हैं इसको हम कॉर्ण भी लगा देते हैं यहाँ पर यही तरीके से आपको भी कॉर्ण ओल्डर लगा देना है इसके अंदर अब ही आश्क्रीम इसका रेडी हो चुका है अब दझिक सकते हैं यथ। सबसे पहले हम इसमें से एक नॉर्मल कौन निकालेंगे हैं साधा वाला कौन निकालेंगे साधा वाला कौन आप देख सकते हैं पुरा टॉपिंस बिना का है इसके अंदर कोई टॉपिंस लगा नहीं है अगर कोई कस्टमर साधा कौन मांगता है तो आप इसको साधा कौन दे सकते हैं उसके बाद हम टॉपिंस लगा निकाल के आपको बताएंगे टॉपिंस निकालने के लिए इसके यहां पर बटन दिया गया है जहम का बटन यहां पर दिया गया अगर जहम का बटन दबाएंगे तो ही टॉपिंस निकलेंगा अगर कोई कस्टमर टॉपिंस मांग रहा है तो आपको ये का बटन दबा देना है लाइट हो जाएगा यहाँ पर स्टार्ट अभी हम यहाँ से टॉपिंस वहला कौन निकालेंगे आप देख सकते हैं इस टैप का बोडर पर स्टॉपिंस लगा है अब देख सकते हैं बुरा इस देखिए इस टॉपिंस लग के हमने जो स्टॉपिंस लग के निकला है इसके अंदर से अब देखिए बुरा जो अपी देख उसके बाद हम अभी चोकलेट वाला आपने जो चोकलेट डाला है इस चोकलेट वाला पर लें नॉर्मल निकालेंगे साधा इस साधा कोन है आप देख सकते हैं ठीक है यह देखिए इस साधा कोन एक दम अले सलमान अभी उसके बाद हम चोकलेट वाला टॉपइंस वाला कोन निकालेंगे अंदर से हैं यहाँ पर चोकलेट बी का फंक्टिन है यहाँ पर हम बटन दबाएंगे इसको जेम भी करके है लाइट स्टार्ट हो गया इसका अब यहां से चॉकलेट वाला हम निकल लेंगे इसमें से यह देखिया यह चॉकलेट वाला निकला इंदर से अब देख सकते पुरा यह चॉकलेट का बोडल लगा हुआ है चारो साइड अब देख सकते पुरा इसेए निव्डी के एफ हंजा थे आपको बीच में मिक्स का उतुतर आपको दूक का is विल्डी का है इंदर से अविर मिक्स के हेंडल से भी आप निकाल सकते है यह पी हमने आपको पूर और पॉड़ा फंक्शन ओर सिस्टम समझाया फिर एक बार आपको हम स्टावेरी का निकालके बताएंगे इसके अंदर से इस टावेरी का निकालेंगे इसमें से नहीं देखिए यह सब बॉर्डर पे स्टावेरी का टोपिं समने जो डाला है यह ङुझा सकते यह देखिए दोस्तों आपको हमने ये टॉप मोडल की अरेक फंक्शन जानकरी दी कि इसको कैसे ओपरेट करना है कैसे चलाना है और हम इसको आपको कोस्टिंग भी बता देते हैं अगर आप एक कॉप बनाएंगी इसका एक या कोण था जाता है तो मैक्सिम्म 7-8 रुपय में जैमवाला टॉपिन्स वड़ा आपको कौन गिरता है परेट जैन कर्टेशन हैं तो आपको मूर्ढे वोडान इसके अनदर 50-60% या जापट रेस्यो इसके दे अदर ठीक है दोस्तो और यह मशीन हमारी आज की टॉप कॉलेटी टॉप फंक्शन वाली 2020 की सबसे एडवांस फीचर्स एडवांस फंक्शन वाली मशीन है ठीक है दोस्तो अभी हम आपको इसके अंदर से भी थोड़ा सर्विंग करके बताएंगे इसको ऑपरेट करके बताएंगे इसको तोड़ा लूज करेंगे और यहां से इसका ओपनर है यहां से ओपन हो जाएगा इस आप देख सकते बुरा देखिए यह निकलना चालो होगी है आद आसक्रीम इसके लिटर आ इसके नदर आप वन टाइम में 3 लीटर आशक्रीम डाल सकते हो तीन लीटर डालने के लि सबस्पर करना है इसको इसको क्यूबिंग करनारो है THEN ke जब कीविंग करना है इसको बेखियो जाभी डिस में आपको और आपको तो इसका modification करना है अगर soft hard कोज़ भी करना है आपको तो यहां से आप automatically इसको opt-down या set कुछ कर सकते हो soft करना है hard करना है और इसको one time में आप 3 लिटर कर तक का इसका चर्नर है तीन लिटर का इसको बाउल रेता है तो आप वन टाइम में एक बार में तीन लिटर मट्रियल डालके 10 से 15 मिन इसको कूलिंग पे रखेंगे इसलिए पूरा चील्ड और आस्क्रिम पूरा हाड होके सर्विंग करने के लिए निकल जाएगा तो दोस्तों अगर आपको अमारी वीडियो सब प्रोड़क्स अच्छे लगे तो इसको अमारी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए जिससे आपको ज़्यादा नोटिफिकेशन जानकर यो डिटर मिलती रहेगी थैंक यू पर वच्छिंग ओर वीडियो